नमस्कार मित्रों, आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में स्वागत है।
लालू की हालत नाजुक, बॉडी मूवमेंट बंद, दिल्ली AIIMS में इलाज जारी, तेजस्वी बोले तीन जगह फ्रैक्चर, दवा के ओवरडोज से तबीयत बेहद बिगड़ी। लालू यादव की तबीयत बेहद बिगड़ गई है। देर रात उन्हें पटना से दिल्ली के एम्स में भर्ती कराया गया। यहां उनकी हालत नाजुक बनी हुई है। तेजस्वी यादव ने बताया, उनका पूरा चेकअप किया जाएगा, उसके बाद इलाज शुरू होगा। फिलहाल बॉडी में मूवमेंट नहीं हो पा रहा है। तेजस्वी ने बताया कि गिरने से लालूजी को तीन फ्रैक्चर हुए थे, इसके बाद उनकी स्थिति बिगड़ गई। उधर लालू के लिए दुआओं का दौर भी जारी है। पटना के मंदिर और मस्जिदों में दुआ की गई। छोटे बच्चों ने भी उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की। लालू की हालत नाजुक, दिल्ली AIIMS में इलाज जारी। लालू यादव दिल्ली के AIIMS में भर्ती हैं। उनकी हालत नाजुक है। उनके शरीर में टॉक्सिन की मात्रा बढ़ रही है। क्रिएटिनिन लेवल चार से सात पहुंच गया है, जिससे डायलिसिस की जरूरत महसूस हो रही है। किडनी के सही ढंग से काम नहीं करने के कारण यूरिया बढ़ रहा है। उनके बॉडी में मूवमेंट नहीं हो रही, शरीर लॉक हो गया है। लालू यादव की किडनी 20 प्रतिशत ही काम कर रही है। शरीर में यूरिया बढ़ रहा है।